Ananya Panday तक drugs case की आंच। एक्शन में एनसीबी, मन्नत तक पहुंची जांच। जेल पहुंचे किंग खान, बेटे से पूछा हाल। हाई कोर्ट पर टिकी नजर, मंगलवार का इंतजार।
नशा, क्या ये ड्रग्स का नशा है? नमस्कार, आप देख रहे हैं हल्ला बोल, आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। aryan khan की गिरफ्तारी के बाद एनसीबी ने चंकी पांडे की बेटी और Bollywood की नई नवेली हीरोइन अनन्या पांडे पर नजर टिकाई है। उनसे पूछताछ हो रही है, हालांकि उन्हें आरोपी नहीं बनाया गया है। अनन्या पांडे से अभी एनसीबी दफ्तर में पूछताछ कर रहे हैं खुद Sameer Wankhede, zonal director N C B के। दरअसल अनन्या से जांच एजेंसी ये जानने की कोशिश कर रही है कि आखिर इस पूरे मामले में कितने किरदार थे, ड्रग्स का कनेक्शन कहां कहां तक पहुंचा हुआ था। इससे पहले कि आपका परिचय खास मेहमानों से करूं, आपको जल्दी से ये रिपोर्ट जरा दिखा देते हैं।
मामला चंकी पांडे की बेटी और aryan khan की दोस्त रही अनन्या पांडे तक पहुंच गया। क्रूज ड्रग केस में Bollywood की नई नवेली हीरोइन को एनसीबी ने तलब कर लिया। खबर है कि एनसीबी ने अनन्या पांडे के फोन जब्त कर लिए हैं।
ये इन्वेस्टिगेशन है, इन्वेस्टिगेशन में क्वेश्चनिंग के लिए लोगों को बुलाया जाता है। इसका ये मतलब नहीं कि वो कल्प्रिट हैं या वो ही इन्वॉल्वमेंट है।
तो यहाँ पर
क्वेश्चनिंग में क्वेश्चनिंग में विटनेसेस को भी बुलाया जाता है, क्वेश्चनिंग में सस्पेक्ट्स को भी बुलाया जाता है।
अनन्या को दोपहर दो बजे एनसीबी के दफ्तर में पहुंचना था, लेकिन वो करीब दो घंटे की देरी से पहुंची। लेकिन शायद उन्हें पता है कि अभी कई चक्कर लगाने पड़ सकते हैं, लिहाजा उन्होंने आने वाले कुछ दिनों में अपने सारे शेड्यूल कैंसिल कर दिए हैं। बहरहाल अनन्या पांडे से पूछताछ का मतलब है कि एनसीबी की जांच का दायरा बढ़ गया है।
अनन्या पांडे का नाम कुछ चैट्स से सामने आया था, कुछ चैट्स थे aryan khan के अनन्या पांडे के साथ जो जब सामने आए उन्हें अब जाकर बुलाया गया है। इससे पहले कभी भी अनन्या पांडे के घर या शाहरुख खान के घर एनसीबी के अफसर नहीं गए थे।
जांच एजेंसी का शिकंजा भी कसता जा रहा है। केस के जांच अधिकारी वीवी सिंह के साथ एनसीबी की एक टीम शाहरुख खान के घर मन्नत पहुंची।
शाहरुख के सुरक्षाकर्मियों ने दोनों को बाहर गेट पर रोक दिया। थोड़ी देर बाद बंगले से एक महिला बाहर आई और जांच अधिकारी को अंदर ले गई। दूसरे अधिकारी बाहर ही खड़े रहे। एनसीबी अधिकारी को मन्नत के भीतर ले जाने वाली महिला ने शाहरुख के मैनेजर पूजा ददलानी को फोन करके बुलाया। तब जाकर जांच अधिकारी ने उन्हें एक नोटिस दिया। बताया जा रहा है कि एनसीबी ने आर्यन से जुड़े कई दस्तावेज और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जमा करने के लिए कहा है।
नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अफसरों से जो हमारी बातचीत हुई उसमें उन्होंने ये साफ किया है कि मन्नत पर किसी तरीके की कोई रेड नहीं हुई और वहां पर कुछ लीगल डॉक्यूमेंट लेने के लिए एनसीबी के अफसर मन्नत पहुंचे थे।
एनसीबी की टीम के मन्नत पहुंचने से पहले Shahrukh Khan Arthur Road jail पहुंचे। जिंदा दिल और बिंदास रहने वाले शाहरुख के चेहरे की रंगत उड़ी हुई थी। वो तनाव में और परेशान दिख रहे थे। जेल में शाहरुख ने बेटे आर्यन से मुलाकात की, लेकिन बाप बेटे के बीच में दीवार मौजूद थी। जेल के खास सूत्रों ने Aaj Tak को बताया कि पिता से मिलकर आर्यन बेहद भावुक हो गए। शाहरुख और आर्यन की जब मुलाकात हो रही थी तब जेल के दो गार्ड वहां मौजूद थे। जेल के नियमों के मुताबिक जब शाहरुख और आर्यन ने इंटरकॉम की मदद से बात की, जेल सूत्रों ने बताया कि शाहरुख ने आर्यन से पूछा। जवाब में आर्यन ने ना में सिर हिला दिया। उसने कहा,
तुम खाना ठीक से खा रहे हो ना? मुझे जेल का खाना अच्छा नहीं लगता।
इस पर शाहरुख ने जेल अधिकारियों से पूछा,
क्या हम आर्यन को घर का खाना दे सकते हैं? इसके लिए आपको कोर्ट की इजाजत लेनी होगी।
शाहरुख खान अपने बेटे aryan khan से मिलने के लिए पहुंचे थे। ये वही कक्ष है जहां पर जो रिलेटिव्स हैं उन्हें, जो उनके इनमेट्स अंदर है, उनसे मिलने दिया जाता है। फिजिकल मीटिंग जो है वो कोविड की वजह से बंद थी। इक्कीस अक्टूबर से ये फिजिकल मीटिंग शुरू हुई है और इसी रास्ते से शाहरुख खान अंदर गए। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो बाकी रिलेटिव्स हैं वो बैठे हुए हैं।
करीब बीस मिनट बाद शाहरुख बाहर आए तो चेहरे के हाव भाव से ज्यादा फर्क नहीं था। करीब बीस मिनट बाद शाहरुख जब बाहर आए तो चेहरे के हाव भाव में ज्यादा फर्क नहीं था। जेल के बाहर मुलाकातियों और दूसरे लोगों की भीड़भाड़ के बीच उन्हें बाहर निकाला गया, लेकिन मीडिया के तमाम सवालों के बावजूद उन्होंने अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी।
आपके बेटे से क्या बातचीत हुई है शाहरुख? आप देखिए।
बुधवार को ही कोविड की पाबंदी में ढील दी गई, जिसके बाद रिश्तेदारों और वकीलों को बंदियों से मिलने की इजाजत मिली। शाहरुख पहले ही दिन अपने बेटे से मिलने पहुंच गए।
उनका पहला ही नंबर था।
पहला नंबर शाहरुख खान का था, वो यहाँ पर से गए और अंदर अपने
डायरेक्ट गए, डायरेक्ट गए, डायरेक्ट गए मिलने के।
तीन अक्टूबर को गिरफ्तार किए गए aryan khan को आठ अक्टूबर को आर्थर रोड जेल में शिफ्ट किया गया था। अभी आर्यन को कुछ और दिन जेल में ही बिताने होंगे, क्योंकि बॉम्बे हाईकोर्ट ने आर्यन की जमानत याचिका पर सुनवाई के लिए मंगलवार का वक्त तय किया है।
The matter is fixed for Tuesday.
The High Court has uh, agreed to our request for an early hearing. The A S G was present. A S G has said that he'll be ready on Tuesday. So we'll meet you all on Tuesday.
अब छब्बीस अक्टूबर को यह साफ हो जाएगा कि आर्यन को राहत मिलती है या उनकी आफत बढ़ती है। सौरभ वक्तानिया और दिव्येश सिंह के साथ मुस्तफा शेख, मुंबई, आज तक।
आइए चर्चा की शुरुआत करते हैं। हमारे साथ प्रियंका चतुर्वेदी शिवसेना की सांसद जुड़ गई हैं। हमारे साथ राहुल नार्वेकर जो कि विधायक हैं बीजेपी के, वो जुड़ेंगे इस पूरी चर्चा में। हमारे साथ उमाकांत मिश्रा पूर्व असिस्टेंट डायरेक्टर एनसीबी के जुड़ गए हैं, क्या वो कहते हैं दिलचस्प होगा जानना। अमन सिन्हा वरिष्ठ वकील, उज्जवल निकम साहब वरिष्ठ वकील भी जुड़ेंगे, शहजाद खान एक्टर। प्रियंका जी, मैं आपके साथ शुरुआत करना चाहती हूं। सेशंस कोर्ट ने बेल नहीं दी, जाहिर तौर पर एनसीबी ने जिस तरह से अपना मामला वहां पर रखा है उसको लेकर वो कन्विंस थे कि वो सबूतों को छेड़ के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं, बाहर आए या जो भी वजह रही होगी नहीं दी। दूसरी तरफ ये सवाल उठ रहा है कि क्या एक एक्टर के बेटे होने की सजा शाहरुख खान के बेटे को भुगतनी पड़ रही है। आज जिस तरह से मामला आगे गया है, अब अनन्या पांडे से भी पूछताछ हो रही है, क्या कहना है आपका?
नहीं, मेरा इसमें कुछ कहना नहीं है। एनसीबी अपना काम कर रही है, एनसीबी में कोई दखल अंदाजी नहीं कर रहा है। आपने जो केस की शुरुआत में कहा, सेशंस कोर्ट ने कहा कि मामला और इन्वेस्टिगेशन के दायरे में जाता है इसलिए बेल नामंजूर की, वो एक्चुअली इनकरेक्ट है, क्योंकि जब वो सेशंस कोर्ट में उनका बेल रिजेक्ट हुआ था वो इसलिए हुआ था क्योंकि कोई टेक्निकलिटी की वजह से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाकर इसकी हियरिंग हुई थी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उस पर फर्दर उनको रिमांड के लिए, कस्टडी के लिए दिया है। तो इन्वेस्टिगेशन जारी है। आप देख रहे हैं कि एनसीबी अपना काम कर रही है, केंद्र सरकार या राज्य सरकार इसमें इंटरफेयर नहीं कर रही हैं। मैं मानती हूँ जो भी सेलिब्रिटी बच्चे हैं उनमें से किसी के पेरेंट्स उसमें दखल अंदाजी नहीं कर रहे हैं, जो लॉ एंड ऑर्डर है उसको का पालन किया जा रहा है। तो I would hope कि जो भी इन्वेस्टिगेशन है, जो ड्रग माफिया इस देश में चल रहा है, जो नार्को टेररिज्म की बात चल रही है, जो आपकी खुद की मैगजीन इंडिया टुडे मैगजीन ने भी उसके बारे में uh, काफ़ी कवर किया था, तो जो वो मेन प्रॉब्लम है हमारे देश की, जहाँ पे इजी एक्सेस टू ड्रग्स मिल रहा है और ईजिली अवेलेबल हो रहा है, उस पर अगर एनसीबी, क्योंकि हमारे देश की एपेक्स बॉडी है, एंटी ड्रग बॉडी है, वो उस पर ध्यान देगी और इससे ये माफिया ब्रेक होगा, हम उम्मीद करते हैं उस पर चलेगी।
हम्म
अनफॉर्चुनेटली पिछले एक साल से हम देख रहे हैं कि इंडिविजुअल जो कंजम्पशन में है या कंज्यूम नहीं कर रहे हैं या उनके व्हाट्सएप चैट पाए गए हैं, उन पर ज़्यादा कार्रवाई हो रही है। उम्मीद है कि आने वाले समय में ऐसे ड्रग माफियाज हम ब्रेक कर पाएंगे जिनकी वजह से आज हमारे देश के बच्चे जो युवा हैं उनको ईजी एक्सेस टू ड्रग्स मिल रहा है, हार्ड ड्रग्स।
प्रियंका जी, इससे पहले कि मैं उज्जवल निकम साहब के पास जाऊं, एक और सवाल है मेरा, क्योंकि महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की सरकार चल रही है और नवाब मलिक ने लगातार मोर्चा खोला हुआ है एनसीबी के खिलाफ। उन्होंने पहले गोसावी को लेकर सवाल खड़े किया कि बीजेपी का सदस्य था, वहां सेल्फी क्या खिंचवा रहा था, वो तब से दिख नहीं रहा है, उस पर महाराष्ट्र पुलिस की तरफ से एक मामला दर्ज हुआ है।
आज उन्होंने कहा कि समीर वानखेड़े जो कि जोनल डायरेक्टर हैं, वो मालदीव्स और अलग अलग मुल्कों में गए थे कोविड के दौरान फिल्म स्टार्स के साथ, तो ये एक साजिश है, षड्यंत्र है। आ, वो तो सीधा आरोप लगा रहे हैं एनसीबी की जांच पर। आप सहमत हैं?
नहीं, एनसीबी मैंने मैंने फिर से दोहराऊंगी, सवाल तो उठ खड़ा हो गई। I think Anjana जी आपके मन में भी ये सवाल उठ खड़ा होगा कि अगर कोई इन्वेस्टिगेशन जारी है तो बीजेपी के मेंबर्स उसमें पाए जाएं और एनसीबी को हेल्प करते हुए पाए जाएं, तो मैं उम्मीद करती हूं कि मीडिया के मन में भी सवाल उठेगा कि ये क्या कर रहे थे वहां पर, क्या एनसीबी शॉर्ट स्टाफ्ड है, क्या एनसीबी अंडर स्टाफ्ड है, क्या एनसीबी के पास इनफ लोग नहीं हैं जो इनको हेल्प कर पाएँ। तो प्रश्न उठते हैं, तो प्रश्न पूछे गए हैं, काफ़ी फोटोज़ हैं, वीडियोज़ भी वायरल हुए हैं, कुछ लोगों को रिलीज़ भी किया गया है, इन्वेस्टिगेशन में उनको डिटेन किया था, उनको रिलीज भी किया गया, उनके भी कुछ संबंध पाए जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस बेरर से। तो सवाल तो लाजमी है कि सवाल पूछे जाएंगे। क्या एनसीबी जो देश की एपेक्स बॉडी है, पिछले एक साल पहले एक मुंबई में सुसाइड हुआ, उसके इन्वेस्टिगेशन में आई, उस इन्वेस्टिगेशन में उनसठ ग्राम्स कोकेन को लेकर व्हाट्सएप चैट पाई गई, लोगों को धर दबोचा गया, उसके बाद कुछ नहीं पाया गया, बेल मिल गई उन लोगों को। क्या हमारे देश में किसी तरीके का नार्को टेररिज्म की जो सबसे बड़ा फियर है अफगानिस्तान में जब से तालिबान आई है और पाकिस्तान हमारे देश में इस तरीके का आतंकी माहौल बना रही है, साथ में नार्को टेररिज्म का इस्तेमाल कर रही है, तीन हज़ार किलो ड्रग्स पाया जाता है मुंद्रा पोर्ट पर, उस पर हम आज तक नहीं जानते हैं कि कौन इसके पीछे है, क्या षड्यंत्र है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो एपेक्स बॉडी है, जैसे हमारी सीबीआई होती है, ईडी होती है, IT होती है, वैसे ही एनसीबी है। क्या एनसीबी सही दशा और दशा में चल रही है? तो प्रश्न तो लाजमी है। एंड ये अबव पॉलिटिक्स होने चाहिए। लोगों के careers are at stake, young lives are at stake, young lives can become drug addicts. तो हमें उसको प्रिवेंट करना है या हमें इंडिविजुअल्स को टारगेट करना है?
ठीक है
ये सवाल तो मैं मानती हूँ सबके लिए लाजमी होना ही चाहिए, पूछने पूछने के दायरे में भी आता है।
निकम साहब, ऐसे तमाम मामलों के, और आपने बड़े बड़े मामले देखे हैं, नार्को टेररिज्म से लेकर तमाम मामले आपने भी देखे हैं, आपका क्या नजरिया है? क्या प्रियंका जी की बात से सहमत हैं? क्या जो जावेद अख्तर कह रहे हैं कि सेलिब्रिटी होने की सजा भुगतनी पड़ रही है, फिल्म इंडस्ट्री पर टारगेट होता है, वहां इतनी इतनी बरामदगी होती है, पता ही नहीं चलता कहां गया, क्या हुआ, नहीं हुआ, क्या आपको भी ऐसा लगता है? क्या एनसीबी उसके बाद सेशंस को, मतलब जिस तरह से पूरा मामला आगे चल रहा है, बेल नहीं मिली है उसे, सत्रह दिन से जेल में है और आगे आगे अब ट्यूसडे को अगली सुनवाई होगी, क्या टारगेट किया जा रहा है, सेलिब्रिटी का बेटा होने की सजा है या फिर तह तक जाने के लिए जरूरी है? निकम साहब।
अंजना जी, मैं पहले ये बात साफ करना चाहता हूं कि जब भी जब भी कोई बॉलीवुड से मैटर जुड़ जाती है तब वहां सियासत होती है। तिरानवे की बॉम्बे बॉम्ब ब्लास्ट की केस जब मैं चला रहा था और उसी मामले में भी एक मुलजिम एक हिंदी बॉलीवुड का अभिनेता था, उसके खिलाफ बहुत गंभीर संगीन आरोप थे, फिर भी कई पॉलिटिकल पार्टी में उसे उतर पड़ी और वहां सियासत हुई थी, आखिर उसे सजा हुई।
हम्म
कहने का मतलब मुझे ये है थे, मैं प्रियंका जी की बात बड़ी सावधानी की सुन सुन रहा था। एक लॉयर है लेकिन वो पॉलिटिकल लीडर भी है और इसलिए उन्होंने आज दोनों तरफ से अपनी दलील पेश की। एक देखिए, मैं मानता हूं कि ब्यूरो के पास जो भी आज सबूत है, जो बंबई के सेशंस कोर्ट ने मान लिया कि यह प्राइमा फेसी सफिशिएंट एविडेंस है, और इतना ही नहीं तो ये भी कोर्ट का मानना था कि अगर इस इस वक्त इस वक्त जमानत मिली तो शायद सबूतों में छेड़छाड़ होने की संभावना है और इसलिए वो जमानत ना खाए।
हम्म
अभी हमें देखना यह है कि ये सिर्फ व्हाट्सएप चैट क्या सफिशिएंट सबूत है या नहीं, इसका हाईकोर्ट को फैसला करना है। और इसीलिए आज जो ब्यूरो ने जिस तरह से समन्स जारी किया है शाहरुख के बंगले पर जाने के बाद, और क्या आर्यन के पास और कौन कौन से इलेक्ट्रॉनिक गैजेट थे, इसके वो खंगालने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि ब्यूरो इस प्रकार एक कोरोबरेटिव एविडेंस कलेक्ट करना चाहती है।
हम्म
देखिए, व्हाट्सएप चैट्स में क्या लिखा है, किस तरह से डिटेल आया है, ये बात अभी ब्यूरो ने पूरी तरह से साफ जाहिर नहीं की है। लेकिन ब्यूरो का यह मानना है कि इसमें से उनकी aryan khan की तार कहीं फॉरेन से तो जुड़ी नहीं, क्या हमारे देश में जो ड्रग्स आते क्या उसमें क्या उनको पता है, कौन लाता है, किस लाता है। तो अभी कहना यह बहुत मुश्किल है कि यह बात गहरी कहां तक चली जाएगी। देखिए, सुशांत सिंह की जब मामला हुआ था तभी सब कह रहे थे कि सुशांत सिंह नर्वस हुआ, ये हुआ, ड्रग्स लेने लगा। तो हमने ये भी देखा है कि बॉलीवुड के बड़े बड़े एक्टर एक्ट्रेस ये ड्रग के आहार ही चले गए और इसलिए मुझे लगता है कि इस पे सियासत की बात होनी नहीं चाहिए।
हम्म
हमें एजेंसी को कुछ वक्त देना चाहिए ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए।
हम्म लेकिन सर, क्या ये यूजुअल है कि समीर वानखेड़े जोनल डायरेक्टर है, मैं एक सवाल पूछ रही हूं आपसे कि एक जगह अगर बेल रिजेक्ट हो तो वो सत्यमेव जयते ट्वीट करें। हमने देखा है फिल्म स्टार्स ये वो इधर उधर के लोग करते रहते हैं, लेकिन जब आप एक पद पर होते हैं, जब आप एक जिम्मेदारी के साथ एक जांच को ले जा रहे हैं, उज्जवल साहब, ये नॉर्मल है या बड़ा पर्सनली ले रहे हैं वो पूरे मामले को? अब उन पर पर्सनल आरोप भी लग रहे हैं। नवाब मलिक बैठ के कहते हैं कि वो तो विदेशों में घूमते थे कोविड के टाइम में कुछ स्टार्स के साथ, कॉन्स्पिरेसी की थ्योरी वो प्रमोट कर रहे हैं। इस पर क्या कहना है आपका निकम साहब? शायद उन तक आवाज नहीं जा रही। अमन सिन्हा साहब, अमन सिन्हा साहब, इसका जवाब आप देना चाहेंगे क्योंकि शुरू से ये आरोप लग रहा है और वो गोसावी को सभी खोज रहे हैं। सर नमस्कार सिन्हा साहब, अच्छे आप वकील भी हैं, पीछे वकालत की तमाम किताबें भी हैं और गोसावी गायब है सर, सेल्फी वेल्फी खिंचा के पता नहीं कहां चला गया।
नमस्कार अंजना जी। अंज अंजना जी, आपने जो प्रश्न पूछा है इसका कहीं पे भी केस के आर्गुमेंट्स में कोई जिक्र नहीं आया है, डिफेंस ने भी नहीं लिया है। तो मुझे लगता है कि जैसा आपने कहा that we should stick to legal principles, हम लोग इस जजमेंट को भी एनालाइज करने में जो वैधानिक जो प्रिंसिपल्स हैं उन्हीं पे स्टिक करते हैं।
सर वो तो कोर्ट में होगा सिन्हा साहब, वो तो कोर्ट में होगा। सर मैं सवाल इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि आरोप लग रहा है कि क्या बीजेपी इन्फ्लुएंस कर रही है। सीधा स्पष्ट सवाल आपसे पूछ रही हूं, वहां वही यहां पर करेंगे ना, लीगल मैटर्स तो कोर्ट में रखी जाएंगी दोनों के वकील की तरफ से। बीजेपी के इन्फ्लुएंस पर सवाल नवाब मलिक खड़ा कर रहे हैं, इसीलिए आपसे ये पूछ रही हूं।
नहीं
जी सिन्हा साहब।
नहीं, तभी मैं कह रहा हूं अंजना जी, ये पूरी तरह से बेसलेस है, बेबुनियाद है, फ्रिवलस आरोप है। और अगर कोई तथ्य होता तो इस तरह के आरोपों को आप देखते कि कोर्ट में भी डिफेंस काउंसिल लेते। तो इसीलिए मैंने कहा अंजना जी कि ये जवाब देने के लायक नहीं है। पर मैं जजमेंट पर जरूर कहना चाहूंगा अंजना जी कि मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने स्पष्ट रूप से कहा है कि aryan khan जो हैं वो कॉन्शियस पोजीशन में थे ड्रग्स के, उनके जो मित्र हैं उनके पास कहाँ पे ड्रग्स छिपे हुए हैं ये भी जानकारी में था। यही नहीं, कॉन्स्पिरेसी में वो पूरा जो एक रनिंग थ्रेड है वो सभी अक्यूज को जोड़ता है। कमर्शियल क्वांटिटी का सीजर हुआ है और कुछ जो इंटरनेशनल जो उसमें ड्रग डीलर्स हैं उनके भी डायरेक्ट जो है इंटरैक्शन ऐसा पाया गया कि अक्यूज्ड वन से ऐसा जजमेंट में इमर्ज कर रहा है। उसके अलावा उनका वॉलंटरी स्टेटमेंट भी है रिकॉर्ड पे, जिसपे स्पष्ट रूप से वो कहते हैं कि वो और उनके मित्र जो हैं इसको कंज्यूम करने वाले थे। तो कोर्ट ने इन्हीं सब तथ्यों को ध्यान में रखते हुए और जो सेक्शन सैंतीस का रिगर है एन डी पी एस act में, हम सभी लोग जानते हैं अंजना जी जो उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो उसकी स्कीम है कि किस किस तरीके से ड्रग मेनेस को डिस्करेज किया जाए, इरेडिकेट किया जाए, तो ये सेक्शन सैंतीस का जो रिगर है उस टेस्ट को नहीं पास कर पाए। कोर्ट इस समय जो एविडेंस देख के इस स्थिति में नहीं है जो कह सकती कि ये ये जो है ये आरोप प्राइमा फेसी इनके ऊपर नहीं लगता है। और इसीलिए जो बाकी जितने भी जजमेंट हैं, चाहे शोभिक चक्रवर्ती का हो चाहे नवाज खान का हो, जहां पे कि बॉडी या पर्सन से रिकवरी नहीं हुई तभी भी उन लोगों की बेल रिजेक्ट की गई क्योंकि वो एक इंपॉर्टेंट लिंक थे। क्योंकि कंजम्पशन रिकवरी के अलावा जो इसका प्रोक्योरमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन है और एक इंपॉर्टेंट लिंक एक पूरे चेन में होना, ये भी एक महत्वपूर्ण एस्पेक्ट है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए उनकी बेल को वीवी पाटिल ने रिजेक्ट किया है, जो स्पेशल जज एन डी पी एस हैं, और बहुत डिटेल्ड और रीजन वेल रीजन्ड ऑर्डर दिया है।
ठीक है ठीक है ठीक है सर, मैं लौट रही हूँ।
और
प्रियंका जी इसका क्या जवाब देती हैं वो भी हम अपने दर्शकों को सुनाएंगे। इस बीच आपको बता दें, पूछताछ के बाद एनसीबी दफ्तर से अब जो अभी तक समझ में आ रहा है निकलने की तस्वीरें आ रही हैं, तो आप समझ लीजिए कब लगभग साढ़े तीन चार बजे से उनकी ये पूछताछ चल रही थी। दो घंटे से ज़्यादा का वक्त उनकी पूछताछ हुई है और उसके बाद अनन्या पांडे वहां से निकलती हुई, उनके पिता चंकी पांडे भी जो कि फिल्म स्टार हैं वो उनके साथ आए थे और पूछताछ के बाद अब वो वहां से निकल रही हैं।
अनन्या पांडे जिन्होंने अब कुछ फिल्मों में काम किया है, उनके पिता फिल्म स्टार थे लेकिन वो भी अब फिल्मों में, और दोनों परिवारों में कहा जाता है शाहरुख खान और चंकी पांडे के परिवार में बहुत दोस्ती है। आर्यन और अनन्या बचपन से दोस्त रहे हैं। दोनों के व्हाट्सएप चैट को लेकर ही आरोपी नहीं बनाया गया अनन्या पांडे को, ये साफ एनसीबी ने कहा। लेकिन हाँ, उनसे पूछताछ हो रही है ताकि कड़ियों को जोड़ पाए, हाईकोर्ट में जब अपना केस रखे बेल पिटिशन के वक्त तो फिर दलीलें सख्त दे पाए। प्रियंका जी, आपने सुनी अमन सिन्हा जी की तमाम बातें, उस पर आप रिएक्ट करना चाहेंगी? वो तो कह रहे हैं कि कमर्शियल कंजम्पशन जितना वहां पर ड्रग्स मिला है।
नो नो नहीं नहीं, it was not, let me repeat जो उन्होंने कहा, उन्होंने कहा conscious consumption. Let me explain to you, दो चीज़ें मैं पहले कहना चाहूँगी। सुप्रीम कोर्ट का ये मैंडेट है कि बेल नॉर्म होनी चाहिए, जेल एक्सेप्शन होना चाहिए। अभी जो भी दलील सामने आई है वेरी क्लियरली, aryan khan जो जो शाहरुख खान के बेटे हैं, उनके हाथ पोजेशन में नहीं था ड्रग, उनके मेडिकल टेस्ट नहीं हुए हैं to prove that there was consumption. ये जो कॉन्शियस पोजेशन है, ये जो आज नया, नया एक टर्म सामने आया है कॉन्शियस पोजेशन, ये यानी ये हुआ कि अंजना जी आप let's say आप कहीं गोवा जाएं और आप अपनी दोस्त के साथ जा रही हैं, आपके दोस्त ने क्या पैकिंग करते हुए क्या क्या सामान रखा है, आप उससे अनजान भले ही हों, पर अगर उनके बैग में कुछ पाया गया तो यानी आपके भी वो कॉन्शियस पोजेशन में माना जाएगा, भले ही आप अपने का कोई इंटेंट ना हो, आपकी कोई मंशा ना हो, पर क्योंकि आपके दोस्त के बैग में पाया गया इसलिए वो कॉन्शियस पोजेशन।
हम्म
आप अब ये समझ सकती हैं कि आने वाले समय में अगर आप कोई दोस्त के साथ प्लान करें, आप उनके बैग के कंटेंट्स चेक कर लें कि उस बैग के कंटेंट्स क्या हैं, क्योंकि एक कॉन्शियस पोजेशन एक नया टर्म सामने आया है। पर मैं यहाँ पे जुडिशरी पे कोई सवाल नहीं उठाना चाहूँगी। इन्वेस्टिगेशन की प्रक्रिया चल रही है, ना ना किसी फैमिली ने इस पे सवाल उठ खड़े किए हैं, ना वो खुद जो जेल में है आरोपी जो जेल में है वो उस पर सवाल उठ खड़े कर रहे हैं। वो लोग प्रोसीजर को फॉलो कर रहे हैं, लीगैलिटीज़ को फॉलो कर रहे हैं और उम्मीद करेंगे कि जो सुप्रीम कोर्ट और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन और हमारे जस्टिस सिस्टम का जो नॉर्म है उसको फॉलो किया जाएगा, ना कि अननेसेसरी टारगेटिंग होगी या हेरासमेंट होगा, which can probably I would say किसी की करियर, किसी का फ्यूचर बर्बाद हो सकता है इसमें।
हम्म हम्म ठीक है, आपने कॉन्शियस कंजम्पशन कहा था?
That is something which is very important. हमने एक केस सामने देख लिया, बहुत मीडिया अटेंशन मिला, महीनों।
जी जी, कॉन्शियस कंजम्पशन कहा था या शुरू में कमर्शियल कंजम्पशन भी कहा था? अमन जी, छोटा सा क्लैरिफिकेशन।
नहीं, सबसे पहले तो जो परिभाषा दी गई पूरी तरह से गलत दी गई। इतनी बड़ी विवेचना करनी है तो उसकी डेफिनेशन भी पढ़ लेंगे।
ठीक है, एक सेकंड आपको रोक रही हूँ सर, एक सेकंड रोक रही हूँ, एक सेकंड रोक रही हूँ, मैं लौट रही हूँ आपके पास। विद्या, विद्या हमारी सहयोगी वहां से जुड़ गई हैं। पूछताछ हो गई, कितने देर की हुई विद्या, और कुछ जानकारी उसके बारे में?
जी देखिए, साढ़े तीन से अभी तक में दो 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 ढाई घंटे की पूछताछ में बहुत ज्यादा कुछ नहीं निकला है अनन्या से। हालांकि एनसीबी कोशिश जरूर कर रही है कि उनसे काफी कुछ जानकारी मिले। अभी ये तय नहीं हुआ है कि वो आरोपी हैं या विटनेस हैं, क्योंकि जब तक वो अच्छे से कोऑपरेट करके जो पूरी जानकारी जो एनसीबी चाह रही है वो नहीं देते हैं, तब तक ये डिटरमाइन करना एनसीबी के लिए भी मुश्किल होगा। लेकिन अभी फिलहाल यही बताया जा रहा है कि अनन्या ने कुछ कुछ सवालों के जवाब जरूर दिए हैं, लेकिन कुछ और सवाल हैं जिसके लिए जरूर उनको शायद वापस बुलाया जा सकता है, क्योंकि अभी क्योंकि वो महिला हैं, उनसे उनको पोस्ट सनसेट उनसे पूछताछ नहीं हो सकती है, इसीलिए आज उनको जाने दिया गया है। लेकिन जरूर एक दिन और फिर से समन करके वापस बुलाया जाएगा जब उनसे फिर पूछताछ होगी। तो जाहिर सी बात है अभी फिलहाल जो सवाल जवाब का दौर है वो खत्म नहीं हुआ है, वो अभी जारी रहेगा।
तो माने विद्या की हो सकता है कल फिर एनसीबी दफ्तर आना पड़े अनन्या पांडे को।
जी बिल्कुल, आ, आ, कल आना हो या परसों आना हो, इसकी इसकी जानकारी अभी हमें एनसीबी अधिकारियों से भी थोड़ी देर में लेनी होगी, लेकिन पूछताछ जरूर होगी ऐसा एनसीबी के अधिकारी हमसे कह रहे हैं। जानकारी जो उनसे मिल रही है वो यही है कि अगले कुछ समय में उनसे जरूर और पूछताछ, क्योंकि अधूरी रह गई है ये पूछताछ, पूरा नहीं हुआ है ये सिलसिला, इसलिए कई सारे सवालों के जवाब अभी भी मिलने हैं, इसीलिए उनकी उनसे एक बार फिर से पूछताछ जरूर होगी।
आ, समीर वानखेड़े ही जांच कर रहे थे विद्या, जल्दी से।
जी बिल्कुल, समीर वानखेड़े और कुछ और अधिकारी थे, क्योंकि वीवी सिंह जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर इस मामले के, वो तो अदालत में मौजूद थे जहां पर कि aryan khan का जुडिशियल कस्टडी और दूसरा कुछ और आरोपी जो हैं जैसे अचित कुमार जो aryan khan के दोस्त हैं, जो कि ड्रग पेडलर के तौर पे जिन्हें एनसीबी ने दिखाया है, उन सबका बेल आर्ग्यूमेंट था। तो वीवी सिंह जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो तो अदालत में थे, तो यहाँ पर पूछताछ खुद वानखेड़े कर रहे थे पांडे पांडे से।
बिल्कुल विद्या बने रहिए, कल दोबारा अनन्या से पूछताछ होगी जैसा हमारी सहयोगी बता रही हैं। अभी जानकारी आ रही है कि कल ग्यारह बजे अनन्या को फिर बुलाया गया है। अमन जी जल्दी से आप अपनी बात बता दें, क्योंकि आपने कमर्शियल कंजम्पशन को रेफर किया था क्या, और कॉन्शियस कंजम्पशन पर आप कह रहे हैं प्रियंका जी जो कह रही हैं वो गलत है।
हाँ, पूरी तरह से गलत है। देखिए, पहले तो दो चीजों को मिक्स कर दिया गया और उसकी गलत डेफिनेशन दे दी गई। कॉन्शियस पोजेशन ये आज से नहीं है, एन डी पी एस एक्ट जब जब से है तब से है। कई केसेस में कॉन्शियस पोजेशन जो है वो कोर्ट ने भी होल्ड किया है। कॉन्शियस पोजेशन का अर्थ भी गलत बताया गया। इसका अर्थ ये नहीं होता है कि आपके मित्र ने अपने बैग में क्या पैकिंग कर ली उसके लिए आप जिम्मेवार हैं। ड्रग्स की क्वांटिटी जो आप जानते हैं कि डीलर्स जो हैं वो कोई म्यूल या कोई कंड्यूट यूज करते हैं। ड्रग्स की क्वांटिटी कहाँ पे है, अगर वो कमर्शियल क्वांटिटी है, अगर किसी की नॉलेज में है और उसको पता है कि किस तरीके से इसका यूटिलाइजेशन होना है, उसको कॉन्शियस पोजीशन कहते हैं। और ये इस केस में भी कहा गया है, पहले भी अन्य कई केसेस में कहा गया है, तो उसको करेक्ट कर लें। दूसरी बात जो कही वो कमर्शियल क्वांटिटी की कही, जो commercial quantity N D P S act में स्टिपुलेटेड है। और कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा कि कॉन्शियस पोजीशन जो था वो उसमें aryan khan जो अक्यूज नंबर वन उनका था, वो खुद स्वयं एक्सेप्ट भी कर रहे थे अपने वॉलंटरी स्टेटमेंट में, हालांकि जिसको उन्होंने बाद में रिट्रैक्ट कर लिया, जो कि ट्रायल का विषय होगा, उन्होंने कहा था कि मैं हम और उस, उनके जो साथी है इसको कंज्यूम करने वाले हैं। उसके बाद जितना भी चैट्स और जो भी एविडेंस पाए गए उसमें यह स्पष्ट रूप से था कि जो भी सप्लायर थे, डीलर्स थे, कुछ डीलर्स को उन लोगों की निशानदेही पे अरेस्ट भी किया गया और कुछ इंटरनेशनल सप्लायर्स भी हैं वो भी जुड़े हुए हैं और उन लोगों को भी पकड़ना है, उनकी धरपकड़ भी होनी है। और इसलिए इस स्टेज पे बेल देना जो है वो एन डी पी एस एक्ट के जो रिगर हैं उसके तहत उचित नहीं होगा।
हम्म
और एक और बात मैं बता दूं जो अभी हमारी साथी बोल रही थी इसके पहले कि bail is the rule and jail jail is not the rule.
ठीक है,
That is right with respect to normal criminal jurisprudence. N D P S जो है वो स्पेशलाइज्ड एक्ट है, ऑब्जेक्टिव है कि नारकोटिक और जो ड्रग्स और साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस हैं उनका जो इरेडिकेशन करना, और इसीलिए सेक्शन सैंतीस के तहत बेल के रिगरस नॉर्म्स हैं। अगर उसको कोई फुलफिल नहीं करता है, बर्डन ऑफ प्रूफ जो है वो एक्यूज्ड पे लाई करता है।
ठीक है,
सेक्शन उनतीस में एक कॉन्स्पिरेसी में भी ये लिप्त हैं और इसलिए बेल देना यहाँ पे उचित नहीं था, इसीलिए मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट ने वो बेल रिजेक्ट किया।
ठीक है, ठीक है। इससे पहले कि हम आगे चलें, जल्दी से एक बार प्रियंका जी इस पर आपका जवाब। उन्होंने कमर्शियल कंजम्पशन भी कहा और कॉन्शियस कंजम्पशन का उनका डेफिनेशन अलग है जो आपने बताया उससे।
कमर्शियल क्वांटिटी और कॉन्शियस पोजेशन,
निकम साहब भी जुड़ गए।
नहीं नहीं, कॉन्शियस पोजेशन, कमर्शियल, एक सेकेंड, कमर कमर कॉन्शियस पोजेशन और कमर्शियल ट्रेड और whatever he was talking about.
ठीक,
All मैं यहाँ पे मैं यहाँ पे आर्ग्यूमेंट नहीं करने चाह रही हूँ लीगैलिटीज़ को लेकर या जजमेंट को लेकर, जो मैंने आपको स्पष्ट किया है।
क्वांटिटी क्वांटिटी
पर मैं हाँ, कमर्शियल क्वांटिटी ये यहाँ पर व्हाट्सएप चैट के आधार पे जहाँ पे लिखा हुआ है let's have a blast या जो भी सामने आ रही है इन्फॉर्मेशन, उसके आधार पे व्हाट्सएप चैट पे रिलायंट रिलाई किया जा रहा है कि वो व्हाट्सएप चैट के आधार पे ये कमर्शियल क्वांटिटी में आ, लिया जा रहा था और commercial quantity for personal consumption हो रहा था।
नहीं नहीं, ये have a blast जो है ये कहीं नहीं आया है कोर्ट के ऑर्डर में और ना ही इसके बेसिस पे बेल
इससे हमें माफिया का हम ब्रेक कर पाएंगे। मैं बस एक चीज
अमन जी, अमन जी वो पूरा कर ले, मैं
रिजेक्ट हुआ है।
देखिए, allow me to speak sir, I did not interrupt when you were speaking.
आऊंगी, मैं आप आऊंगी आपके पास।
Let's keep this debate Let's keep this debate civil.
हाँ बोलिए बोलिए,
Let's keep this debate civil. I did not interrupt you.
it's all right, do not put words in my mouth.
Commercial quantity को ये लोग ब्रेक कर पाएंगे through the WhatsApp chat. I did not put, I don't know यहाँ पे भाई साहब को ऐसा क्यों लग रहा है, उनके वर्ड मुंह पे डाल रही हूँ, मैं तो बस एक्सप्लेन कर रही हूँ कि कमर्शियल क्वांटिटी हो, पर्सनल कंजम्पशन हो, कॉन्शियस पोजेशन हो, ये सब जो, ma'am allow him to speak.
आपने अभी कॉन्शियस पोजीशन की पूरी विवेचना कर दी बिना जाने हुए।
नहीं प्रियंका जी आप अपनी बात पूरी कर लीजिए।
मैं इस पे कुछ बोलना नहीं चाहूंगी further, let him speak, he is the expert here.
अमन जी प्लीज, हम लोग हमेशा इस इस बहस में जवाब बाद में लेते हैं, इसलिए आप, आप अगर उन्होंने कुछ गलत कहा आप आपको जवाब का मौका मिलेगा, आप अपना हाथ उठा लीजिए, लेकिन प्लीज एक एक करके बोलिए, अन्य भी कई मेहमान जुड़े हैं।
बोलिए, अगर कुछ बोलना है तो बोलिए। हाँ हाँ,
प्रियंका जी अपनी बात पूरी कीजिए।
कौन रोक रहा है, बोले।
चलिए, बड़ी खुशी हुई कि उन्होंने मुझे परमिशन दे दी बोलने की, पर मैं यहाँ पर बस एक चीज़ कहना चाहूँगी, वो जुडिशरी के अंतर्गत है,
हम्म
मैडम आपको जो बोलना है
पर यहाँ पर सवाल
ओहो मिस्टर
बोलिए, आप खाली
एक बहुत
सिन्हा,
पर्सनल आरोप प्रत्यारोप में अभी आप ये बोल रही थी कि मैंने जो है
बड़ा उठता है। दो चीज़ों का सवाल अब तक नहीं मिला है। ओ
अरे मिस्टर
मैंने
गॉड, what
Sinha,
conscious quantity और कमर्शियल पोजीशन बोला।
मिस्टर सिन्हा, दो लोग बोलेंगे एक साथ पर।
Please we do not need your dramatic. If अगर आपके पास कोई पॉइंट है बोलने के लिए तो बोलिए।
actually आपने, I will repeat again,
हम्म
I will just, Anjana ji, Anjana ji, commercial transaction और कॉन्शियस पोजेशन का कंफ्यूजन आपको था, मुझे
हम्म बोलिए बोलिए, पूरी कीजिए। हाँ हम्म
क्वांटिटी,
नहीं था। आप इनको क्लियर कर दीजिए। आपने मुझसे कमर्शियल कहा था तो मैंने कहा नहीं, the word was conscious possession.
अच्छा।
I will just repeat one thing, वो जुडिशरी जो करना है वो उनका काम है, वो करेंगे। बेल एक्सेप्ट करना है, रिजेक्ट करना है, वो जुडिशरी के अंतर्गत आता है। हमारे सवाल बड़े हैं यहाँ पे। सवाल ये है, एपेक्स बॉडी इस देश की एनसीबी है, नारकोटिक्स ब्यूरो है। पिछले एक साल से हम देख रहे हैं कि उनसठ ग्राम कोकेन को जो व्हाट्सएप पे चैट होती है, ना पोजेशन में मिलती है ना कंजम्पशन में मिलती है, उसके आधार पे ये लोग कोई माफिया ब्रेक करने चले थे, अब तक हमारे पास कोई उसका जवाब नहीं है। अब ये नया केस सामने आया है। मैंने आपको शुरू के ओपनिंग स्टेटमेंट में ही कहा था, उम्मीद करती हूँ कि ये शायद वो माफिया तोड़ पाएंगे जो नार्को टेररिज्म का देश में आधार बन गया है, जिस वजह से आज युवाओं के युवा पीढ़ी के पास ईजी एक्सेस टू ड्रग्स है। दूसरी सवाल का जवाब जो नहीं मिल पाया है कि भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस बेरर्स वहां पर क्यों मौजूद पाए गए थे और वो क्यों गायब हैं, उसका जवाब हमें मिल नहीं पा रहा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक
Last but not the least, मैं यहाँ पर एक चीज कहना चाहती हूँ, एक बहुत बड़ा ड्रग ओवरहॉल हुआ था तीन हज़ार किलो का, उससे पहले भी एक आ, इतना बड़ा कंसाइनमेंट आया था जो नहीं पकड़ा गया है और शायद देश के कोने कोने में पहुंच गया होगा because of these drug mafias. Why aren't we working on that?
ठीक है,
Apex body का काम होगा। मैं उम्मीद करती हूँ और देश में सी बी आई हो, ई डी हो, I T हो, they will work in the larger interest of the nation, not run after and start targeting individuals on the basis of some WhatsApp chat.
ठीक है। राहुल नार्वेकर जी जवाब दीजिए। जो सवाल ji ji जो सवाल Priyanka Chaturvedi उठा रही हैं उस पर जवाब दीजिए।
That is all I'm saying.
राहुल नार्वेकर, विधायक बी जे पी, दिखाइए विधायक जी।
देखिए, जहां तक जहां तक जहां तक इन इस कार्रवाई की बात आती है, मैं आपसे कहना चाहूंगा कि ये कार्रवाई जो है वो पूरी तरह संविधान के दायरे में रहकर कानूनी तरीके से कार्रवाई हो रही है।
हम्म हम्म
काफ़ी बार मैंने पिछले हफ्ते भर में काफ़ी चैनल्स पे देखा है कि ये आरोप लगाया गया है कि शाहरुख खान के लड़के होने के कारण, बेटे होने के कारण इन्हों इन्हें सॉफ्ट टारगेट भी बनाया जा रहा है।
हम्म
देखिए, क्या ये पहली बार है कि एनसीबी ने या किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी ने ड्रग माफिया हो या ड्रग कंज्यूमर्स हो या ड्रग पेडलर्स हो के ऊपर एक्शन ली है? डाइम अ डजन, दिन को सैकड़ों ऐसे केसेस पूरे हिंदुस्तान में रजिस्टर होते हैं और उनके ऊपर कार्रवाई होती है। एनसीबी ने इसको पब्लिसाइज नहीं किया है, मीडिया ने उठाया है, चर्चा करने वालों ने चर्चा की है, इसके ऊपर लाइमलाइट में आ गया है। अभी एनसीबी का काम क्या है? एनसीबी का काम है एक्शन लेना, अरेस्ट करना, एफ I R file करना, चार्जशीट फाइल करना, लेकिन कस्टडी देने का दायित्व, कस्टडी देने का पूरा निर्णय ये किसके पास होता है? जुडिशरी के पास होता है। अभी जुडिशरी ने prima facie case made out होने के कारण, प्राइमा फेसी केस बनने के कारण कस्टडी ग्रांट की है।
हम्म
कस्टडी ग्रांट करते समय इन डिटेल ऑर्डर दी गई है। अभी जिन लोगों को एनसीबी पे विश्वास नहीं है, जिन लोगों को न्याय प्रणाली पे विश्वास नहीं है, उनसे बहस करने में क्या पॉइंट है? एनसीबी यदि कार्रवाई करती है तो कहती है ये सेंट्रल एजेंसीज का दुरुपयोग करके कार्रवाई की जा रही है।
हम्म
उसके बाद जब जुडिशरी कस्टडी देती है तो इनका जुडिशरी के ऊपर भी विश्वास नहीं रहता है। तो ऐसे ऐसे लोगों से या ऐसी भूमिका रखने वालों से आर्ग्यूमेंट करके DEBATE करने में तो कोई मतलब बनता नहीं है।
ठीक है, एक बार मिश्रा साहब को देखेंगे।
दूसरी बात आप देखिए, यहां पर क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस में एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया रहता है मेंस रिया का, यानी mens rea is the prime object, prime element of any crime.
हाँ बोलिए बोलिए, पूरे कीजिए।
और इस विषय में अगर आप देखेंगे, व्हाट्सएप मैसेजेस जो एक्सचेंज हुए हैं, करोबरेटिव एविडेंस जो प्राप्त हुआ है, उससे ये क्लियरली दिख रहा है कि aryan khan को इसकी मालूमात थी और किसी ना किसी प्रकार से वो इसका या तो इस्तेमाल करने वाले थे या इसे आगे किसी को देने वाले थे।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए the court has rightly come to the conclusion कि उनका इसमें निश्चित रूप से कोई ना कोई रूल है, रोल है और उसको इन्वेस्टिगेट करना आवश्यक है और इसीलिए कस्टडी ग्रांट की गई।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
अभी आता हूं मैं आपके सवाल के ऊपर कि जो वहां पे पंच थे और जो पंच वहां पे आए, उन्होंने शायद वहां पे फोटोग्राफ्स ली जो नहीं होना चाहिए था।
हम्म
मैं मानता हूं कि जहां तक when there is जहां गवर्नमेंट विटनेसेस रहते हैं, पंच जो पंचनामा करने आते हैं, उनको निश्चित रूप से किसी भी प्रकार से अक्यूज्ड या uh, के, के नजदीक जाकर उनके साथ हिल मिलना ये गलत बात है और ये प्रोसीजरल लैप्स है।
ठीक है,
लेकिन प्रोसीजरल लैप्स होने के कारण क्या वो मेरिट ऑफ the case को दूर करते हैं?
ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मेरिट ऑफ the case बदलते नहीं है।
मुझे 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 अब मिश्रा साहब से ये सवाल पूछने दीजिए।
प्रोसीजरल लैप्स हुए हैं और ये सारे मुद्दे कोर्ट ने कंसिडर किए हैं।
उज्जवल निकम साहब भी जुड़ गए हैं। ठीक है, मैं आ रही हूँ नरवेकर साहब, थोड़ा सा रुकिए। उज्जवल मिश्रा जी का भी ऑडियो आ गया है। मैं आई थी सर, आपका ऑडियो चला गया था। जल्दी से एक बार उमाकांत मिश्रा जी हमारे साथ हैं। उज्जवल निकम साहब ये पूर्व असिस्टेंट डायरेक्टर है एनसीबी के। मिश्रा साहब, तीन सवाल है आपसे। देखिए, एनसीबी जांच करे, किसी के खिलाफ करे, इसमें किसी को कोई दो राय नहीं है, लेकिन शक की वजह क्या हुई? एक बीजेपी का वर्कर वहां जाकर एनसीबी दफ्तर में वहां पर वो सेल्फी खींचता है। अब वो कह रहे हैं ये प्रोसीजरल लैप्स है। ये सिर्फ प्रोसीजरल लैप्स है या मैल इंटेंशन दिखता है एक बीजेपी, एक पॉलिटिकल पार्टी के कार्यकर्ता का वहां पर होना? दूसरा, आरोप ये लग रहा है कि क्या प्रोपोगंडा बहुत एनसीबी कर रही है, जर्नलिस्ट को बताया जाता है वहां शाहरुख खान के घर जा रहे हैं, ये जा रहे हैं, वो जा रहे हैं, इसको ब्लो कर रहे हैं। तीसरा, क्या समीर वानखेड़े जो जोनल डायरेक्टर है इसको बड़ा पर्सनली ले रहे हैं, बेल अगर डिनाई होता है तो वो लिखते हैं सत्यमेव जयते सोशल मीडिया पर। अब ये ट्रोल्स और सोशल मीडिया के हवाले से थोड़े ना दफ्तर और सरकारी महकमे चलेंगे या उनको पर्सनली जवाब देना जरूरी है। इन तीनों बिंदुओं पर आपका क्या जवाब है?
अंजना जी, सबसे पहले मैं तो ये ऑपरेशनल पर्सपेक्टिव में अगर कहूंगा तो डिपार्टमेंट जो इंटेलिजेंस या इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट हैं, उनको जो इंफॉर्मेशन मिलता है वो इंफॉर्मेशन के ऊपर काम करना उनका लीगल ड्यूटी है।
हम्म
वो चाहे बीजेपी से मिले, चाहे एनसीपी से मिले, चाहे जनता पार्टी से मिले या किसी से भी मिले, जब इंफॉर्मेशन मिलता है you are duty bound to act. अगर आप एक्ट नहीं करेंगे, एनसी एनडीपीएस एक्ट के अंदर ऑफिसर के अगेंस्ट में ही सजा कानूनी केस चलाना प्रोविजन है। सेकेंड पॉइंट ये है कि जिस पॉइंट में आपको इंफॉर्मेशन मिलता है उस पॉइंट में वो बीजेपी का आदमी है या उसका मंशा क्या है या वो एनसीपी।
ठीक, ऑडियो कट रहा है सर, आपका ऑडियो कट रहा है, आपका ऑडियो कट रहा है।
आवाज चली गई।
इस पर प्रियंका जी ने भी ये भी कहा था कि क्या एनसीबी में काम करने वालों की कमी थी कि वहां पर ऐसे लोगों को अंदर अनुमति दी गई थी। बहरहाल इस सबका जवाब मैं आपसे लूंगी। मैं उज्जवल निकम साहब आपके पास भी आ रही हूं, लेकिन उससे पहले समीर वानखेड़े जो कि जोनल डायरेक्टर हैं, जिनकी इतनी चर्चा हो रही है, नवाब मलिक ने उन पर आरोप लगाए, उनसे हमारे सहयोगी दिव्येश ने बात की है फोन पर, वो सुना के निकम साहब आपके पास आ रही हूं।
क्या कहना है?
मेरा यही कहना है कि जो हमारे माननीय मंत्री साहब हैं, ये पूरा गलत बात बोल रहे हैं। It is an absolutely lie. Maldives मेरे बच्चों के साथ में vacation, I have taken proper permission from the competent authority. I did not meet anybody और मुझे ज्यादा कोई क्लैरिफिकेशन देना नहीं है। ऐसी ऐसी जो घटिया आरोप जो लग रहे हैं उसको मुझे कोई क्लैरिफिकेशन नहीं देना है। मैं माननीय न्यायालय के सामने जो मुझे प्रस्तुत करना मैं करूंगा। मेरे कंटिन्यू फैमिली पे अटैक किया जा रहा है, मेरे सिस्टर पे अटैक किया जा रहा है, मेरे फादर पे अटैक किया जा रहा है। सिर्फ सच्चाई के लिए लड़ने के लिए और एंटी ड्रग एक्टिविटी के लिए we will take appropriate action. Apart from that और भी काफी गलत गलत एलिगेशन लग रहे हैं हमारे माननीय मंत्री की तरफ से, but anyway we will take legal course. हमारे अभी भी जुडिशरी है, जस्टिस सिस्टम है, हम हेल्प लेंगे उनका।
ठीक, thank you, thank you.
बोलो।
निकम साहब, निगम साहब आपने सुनी उनकी बात।
सर एक क्वेरी था।
दरअसल नवाब मलिक ने कहा है कि वो अपने लोगों के साथ मालदीव्स गए थे, घूमने के लिए गए थे और कोविड के टाइम पर गए थे, कुछ फिल्म स्टार्स के साथ गए थे, जिसकी वजह से अब उनका ये रिएक्शन आया है।
जी अंजना जी, क्या सवाल है आपका? हाँ मैं
दो पक्ष है इसके, एक तो ये कि वो कह रहे हैं कि हम इसको लीगली उनको स्यू करेंगे या जो भी वो एक्शन ले जाएंगे। दूसरी तरफ आरोप ये लग रहा है कि क्या बहुत पर्सनली इस केस को ले रहे हैं, क्योंकि आप जर्नलिस्ट को ही देखिए, हमारे बच्चों से लेकर हर किसी पर आरोप तरह तरह के सोशल मीडिया पर लगाए जाते हैं, उनमें कहां तक कौन किसको जवाब देता फिरेगा। लेकिन दूसरी तरफ जिस तरह से ये मामला आगे बढ़ रहा है, वो सत्यमेव जयते लिखते हैं, तो वो वो भी एक सेंटर बन गए इस पूरे मामले में। इस पर आपका क्या नजरिया है जो उन्होंने जवाब दिया है अभी?
अंजना जी, मैं पर्सनल किसके बात तो टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन जब हाई प्रोफाइल जब कोई ऑफिसर इन्वेस्टिगेट करता है तो उनको सावधान की बरतनी होती है। मैंने ये कई बार तिरानवे बॉम्बे बॉम्ब ब्लास्ट के देखते आ रहा हूं, कई मामले ऐसे चलाए कि जिसमें कई बार उनको एक और एंथुजियाज्म होता है, लेकिन और ओवर एंथुजियाज्म अगर ऑनेस्ट होता है तो मुझे लगता है कि उस पर सियासत करने की कोई जरूरत नहीं।
हम्म
हमारे देश में यह दुर्भाग्य की बात है, कोई ऑनेस्ट ऑफिसर अगर कोई इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाता है और उसमें मुलजिम अगर हाई प्रोफाइल होता है तो उस ऑफिसर को बहुत कठिनाई से सामना करना पड़ता है।
हम्म हम्म
और जो आज हम ये मामले में देख रहे हैं, जो इस तरह से पर्सनल अटैक हो रहे, बहुत निंदनीय है, घृणास्पद है। मैं किसी की तरफ से बाजू साइड नहीं ले रहा हूं, लेकिन ये बात जरूर कहूंगा, इस प्रकार पॉलिटिकल लीडर्स ने भी पॉलिटिकल लीडर्स ने भी बचना चाहिए और ऑफिसर्स ने भी बचना चाहिए।
आ रही हूँ प्रियंका जी, आ रही हूँ। हम्म
ये कई बार ऐसा हुआ है। मैंने जब तिरानवे का बॉम्ब ब्लास्ट की केस चला रहा था, जब उसमें एक एक्टर भी इन्वॉल्व था, उस टाइम में उस एक्टर के पास बड़े संगीन आरोप थे।
हम्म
आखिर हमने वो साबित कर दिए। साबित होने के बाद हमने एक स्प्रिंग के आधार पर, एक ए के फोर्टी सिक्स स्प्रिंग के आधार पर उस आरोपी को सजा हुई थी। लेकिन देखा मैंने उस मैटर में ऐसे आरोप हुए, इस तरह से आरोप हुए, और हर कोई पॉलिटिकल पार्टी उसमें कूद पड़ी थी। उसमें मुझे भी कुछ भुगतना पड़ा, जिसकी मैं चर्चा जरूर नहीं करूंगा।
हम्म
लेकिन यह बात जरूर है कि कानून को और एजेंसी को अपना काम करने देने की दे मुझे लगता है कि आज बहुत जरूरी है।
जी।
और ये पॉलिटिकल लीडर्स को भी सुनाना चाहिए, ऑफिसर को भी सुनाना चाहिए। जिस प्रकार बयानबाजी होती है, बड़ी दुर, दुर्भाग्य बयानबाजी होती है, इतना ही मैं कहूंगा।
हम्म प्रियंका जी, आप जो इस पर बोलना चाह रही थी।
मैं तीन चीज़ें कहना चाहूँगी। एक तो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता और महाराष्ट्र के विधायक वो कह रहे हैं कि प्रोसीजरल लैप्स था to have two B J P office bearers एक ही जगह पर, जो अक्यूज थे उनका हाथ पकड़कर उनको एनसीबी ऑफिस लेकर जाया जा रहा था, who were personally involved.
एक हमारे एनसीबी के पूर्व डायरेक्टर यहाँ पर कह रहे थे कि कोई भी टिप ऑफ they, absolutely कोई भी टिप ऑफ दे, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी हो, एक्टिविस्ट हो, एन जी ओ हो, मीडिया कर्मी हो, कोई भी टिप ऑफ अगर देता है तो एनसीबी की जिम्मेदारी होती है कि उस पर काम करे। पर उनको पर्सनली एस्कॉर्ट कर कर जो ऑफिस बेरर्स हैं उनका इस्तेमाल कर कर उन अक्यूज को लेकर आया जाए और उसके बारे में इंफॉर्मेशन जनता के सामने ट्रांसपेरेंट मैनर में नहीं रखी जाए, कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में आता है। Last but not the least मैं यहाँ पर कहूँगी, बिल्कुल अपराइट ऑफिसर्स अपना काम कर रहे हैं, बिल्कुल समझ में आता है। अपराइट ऑफिसर्स ट्वीट कर रहे हैं, सत्यमेव जयते कर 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 रहे हैं, बिफोर इन्वेस्टिगेशन is over उन्होंने सत्यमेव जयते कर दिया है और इन्वेस्टिगेशन काफ़ी सवालों के घेरे में आ रहा है। And I am sure Ujjwal Nikam ji भी ये मानेंगे कि जहां पर ऑफिस बेरर्स एक पॉलिटिकल पार्टी के एनसीबी को असिस्ट करते हुए पाए जाते हैं, टिप ऑफ नहीं, असिस्ट करते हुए बाकायदा ऑफिस तक लेकर जाए पाए जाते हैं, सेल्फी खींच रहे होते हैं क्योंकि वो एक सेलिब्रिटी को पकड़ कर लेकर आए हैं, तो कहीं ना कहीं ये ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए एनसीबी की जो ट्रांसपेरेंसी से ज़्यादा एक क्रेडिबिलिटी है उसको मेंटेन करने के लिए, ये राजनीति नहीं है भाई साहब, ये उसकी क्रेडिबिलिटी का सवाल है। क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठेंगे, उनका जवाब दें। सत्यमेव जयते मैं भी कह सकती हूँ, आप भी कह सकते हैं, सभी कह सकते हैं। इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, मैं बस यहीं पर अपनी बात खत्म करूंगी। And judiciary I think is very clear कि किस तरीके से it has to move forward, there are enough laws and procedures in place.
हम्म Aman Sinha साहब,
जी अंजना जी,
जो वो कह रही हैं सवाल क्रेडिबिलिटी पर।
नहीं, सबसे पहले तो ये जो बात हो रही है, जो पंचनामा विटनेस थे,
जी हम्म
हाँ, अब मान लीजिए कि किसी को बिना किसी बेसिस के किसी की भी क्रेडिबिलिटी पे सवाल उठाना हो तो वो कोई खड़ा कर सकता है।
नहीं, सिर्फ पंचनामा विटनेस पे नहीं है।
तो पब्लिक विटनेसेस जो हैं उनका भी जब कोई भी सीजर होता है तो उस समय उनका भी जो है पंचनामा लिया जाता है। और मुझे लगता है उसमें था, हो सकता है कहीं पे प्रोसीजरियल लैप्स रहा हो, that does not vitiate the arrest. पर जो और भी कुछ आरोप ऐसे लगाए गए, मुझे लगता है बेबुनियाद यहाँ पे बोलना जब कोर्ट लीगल प्रिंसिपल्स पे चल रहा है, सार्थक होता अगर कोई पूरा वेल रीजन जजमेंट पढ़ के आता। अंजना जी, अभी कोई बात कह दी गई मुंद्रा पोर्ट की, ऐसे ही वहां पे एन आई ए ने इन्वेस्टिगेशन ले लिया है, सभी अक्यूज्ड अरेस्टेड हैं और और इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है। जो इससे पहले वाले केस की बात हुई शोविक चक्रवर्ती और जो उनकी सिस्टर से रिलेटेड, वो उसकी इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई, चार्जशीट फाइल होने वाली है। खाली बेबुनियाद तरीके से कोई भी स्टेटमेंट दे देने से किसी चीज़ का हल नहीं निकलता है। और मुझे लगता है कि जो कोर्ट का जजमेंट आया है, अगर उसको पढ़ लेते तो सभी लोगों को उसका जवाब मिल जाता और ये पर्सनल आरोप प्रत्यारोप की नौबत नहीं आती।
ठीक है।
और मुझे लगता है ये जो जैसा उज्जवल जी भी कह रहे थे, इस तरह के पर्सनल आरोप प्रत्यारोप से बचना चाहिए, चाहे जो भी मंत्री हों या ऑफिसर्स हों।
कानून अपना काम कर रहा है और सबको पेशेंस भी रहना चाहिए, ट्रस्ट और बिलीफ भी रहना चाहिए लीगल प्रोसेसेस में।
हम्म हम्म
हमारी जुडिशियरी जो है बहुत फॉर्मिडेबल है, कई लेवल हैं उसके, और जिसको सभी के साथ न्याय होगा।
ठीक जी आ, बिल्कुल। आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए। सबकी राय और सबकी बात आपने सुन ली है, लेकिन कुल मिलाकर अब ये मामला जिस तरह से आगे बढ़ रहा है, आपको बता दें अनन्या पांडे से पूछताछ खत्म हुई है, कल फिर उन्हें बुलाया गया है। आ, क्या कुछ निकल कर आता है अभी इंतजार करना होगा। कोर्ट में भी बेल एप्लीकेशन पर मंगलवार को फिर से सुनवाई होगी aryan khan की। रहेगी हमारी नजर, आप देखते रहिए आज तक। क्या ये ड्रग्स का नशा है? सवाल और आरोप बहुत सारे हैं, लेकिन इन सब पर आप देख रहे थे बहस। अभी इंतजार करना होगा क्योंकि शाहरुख खान के बेटे aryan khan के मामले में, ड्रग्स के मामले में अब चंकी पांडे की बेटी अनन्या पांडे से फिर कल दूसरे राउंड की पूछताछ एनसीबी करने वाली है। ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, आप देखते रहिए आज तक।